Hello friends, Kajal's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Instant dahi vada. dahi vada जो है अक्सर सभी को ही बहुत पसंद आता है, लेकिन इसका झंझट यही होता है, इसे बनाना है, इसे भिगोना है। तो इसमें जो है हमें किसी दाल की ज़रूरत नहीं है, भिगोने की ज़रूरत नहीं है, बनाने में बहुत ही आसान है, Fireless Recipe है। इसे जो है हमने ब्रेड से बनाया है और एकदम जो है मुँह में घुल जाने वाला जो है वड़ा बनता है। तो चलो हम रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमने जो है सबसे पहले नारियल लिया है, सूखा नारियल है। अगर आपके पास फ्रेश है तो आप वो भी ले सकते हैं। हमने जो है इसे पीस लिया है। अगर आपके पास कोकोनट पाउडर है आप वो भी ले सकते हैं। हमने इसमें जो है टोटल टू टेबल स्पून जो है इसमें ये खोपरा डाल देना है, नारियल हम इसमें डाल देंगे। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे रेजिन्स, यानी कि सोगी जिसे हम बोलते हैं, किशमिश भी बोलते हैं, हम इसमें डाल देंगे। वन जो है टेबल स्पून हमने इसमें डाल दी है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे चाहे तो आप इसमें जो है हरी मिर्च और अदरक भी डाल सकते हैं। मैंने बच्चों के लिए बनाया है तो मैंने इसे स्किप कर दिया है। अभी हम यहाँ पे ले रहे हैं वाइट ब्रेड। अगर आपके पास ब्राउन ब्रेड है तो आप वो भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पे एक ब्रेड को लेना है और ब्रेड की जो साइड्स हैं, कॉर्नर्स हैं, इन्हें हमें जो है निकाल देना है। इसे हमें फेंकना नहीं है, हम ब्रेड क्रम बना के स्नैक्स में इसे यूज़ कर सकते हैं। और हमने इसी तरह से बाकी ब्रेड के भी कॉर्नर्स को जो है अलग कर देना है। हमने यहाँ पे कॉर्नर्स अलग कर दिए हैं। हमने यहाँ पे एक प्लेट लेनी है और इसमें जो है थोड़ा सा हमने पानी डाल देना है। और अभी हम यहाँ पे जो है एक ब्रेड लेंगे और ब्रेड को हमने जो है इस तरह से पानी में डिप कर देना है। और अभी हमने जो है इसका सारा पानी जो है निकाल देना है। इससे हमारा जो ब्रेड है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे स्टफिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो स्टफिंग है ऑप्शनल है। अगर आप चाहे तो ब्रेड को ना इसी तरह से बंद कर सकते हैं और एक वड़ा की शेप भी दे सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इस तरह से इसमें स्टफिंग भी डाल सकते हैं। स्टफिंग जो है इससे इसका जो वड़े का टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। और आप इस तरह से भी बना सकते हैं और प्लेन भी बना सकते हैं। हमने जो इस तरह से इसे अभी बंद कर देना है और एक जो है वड़ा की शेप दे देनी है। और हमने इस तरह से जो है वड़ा बना लेना है और बाकी के वड़ा भी जो हम इस तरह से जो है तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ पे जो है सभी वड़े बना लिए हैं। अभी हमने यहाँ पे जो है दही ली है। दही को हमने पहले से ही विस्क कर लिया था और अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं पाउडर शुगर। पाउडर शुगर मैंने यहाँ पे जो है टू टेबल स्पून ली है और दही मैंने यहाँ पे डेढ़ कप ली है। हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारे यहाँ पे दही जो है बिल्कुल रेडी हो गई है। और अभी हम यहाँ पे लेंगे एक सर्विंग प्लेट जिसमें हमें जो है सर्व करना है, हम वो ले लेंगे। सबसे पहले हम जो है इसमें दही लगा देंगे। हमने यहाँ पे जो है थोड़ी सी दही लगा देनी है और अभी हम इसके ऊपर जो है वड़ा लगा देंगे। हमने वड़ा लगा देना है और यहाँ पे हम लगा रहे हैं, यहाँ पे हमारे जो है चार वड़े आएंगे, हम इसमें लगा देंगे।
हमने यहाँ पे जो है वड़े लगा दिए हैं। अभी हम इसके ऊपर फिर से दही लगाएंगे और dahi vada है, जितनी दही लगाई जाए कम है, और हमें हम इसे जो है फिर से दही लगा देनी है। फ्रेंड्स, यह जो वड़ा है बनाने में बहुत ही आसान है, आप देख ही रहे हैं। दस मिनट के अंदर जो है हमारा यह dahi vada है बनकर तैयार हो जाता है और हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपके घर में बच्चों बड़ों सबको ज़रूर पसंद आएगा। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। हमने यहाँ पे जो है दही लगा दी है। अभी हम इसके ऊपर लगाएंगे, अ, हरी चटनी, जो हम अक्सर घर पे बनाते हैं, अ, धनिए और पुदीने की चटनी है, हम इसके ऊपर लगा देंगे। अभी हम इसके ऊपर लगाएंगे मीठी चटनी, इमली की चटनी है, हम इसके ऊपर लगा देंगे। थोड़ी-थोड़ी हमने इसके ऊपर ये भी लगा देनी है। और आपको अगर रेसिपी चाहिए है मीठी चटनी की, हरी चटनी की, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। हमने इस तरह से इसके ऊपर जो है, अ, मीठी चटनी, हरी चटनी दोनों लगा दी है। अभी हम जो इसके ऊपर थोड़ा सा जो है स्प्रिंकल करेंगे, रेड चिली पाउडर है, हम इसके ऊपर जो है स्प्रिंकल कर देंगे। अभी हम इसे गार्निश करेंगे अनार के साथ और हमने यहाँ पे जो है अनार के दाने लिए हैं, अनार के दाने हम इसके ऊपर लगा देंगे। और फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पे जो है dahi vada बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। है ना बनाने में बहुत ही आसान। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.